मैं हूं आपके साथ साहेब अली। हम बात कर रहे हैं राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav की। तो lalu prasad yadav को दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट ने बड़ी राहत दी है। आपको बता दें कि सीबीआई और ईडी के दोनों ही मामलों में lalu prasad yadav को अंतरिम जमानत दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट की तरफ से मिल गई है। आज 20 दिसंबर को lalu prasad yadav की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पटियाला हाउस कोर्ट में पेशी हुई। सुनवाई के बाद पटियाला हाउस कोर्ट ने लालू प्रसाद को राहत देते हुए उनको IRCTC स्कैम मामले में अंतरिम जमानत दे दी है। आपको बता दें कि इस दौरान tejashwi yadav और एक्स सीएम rabri devi भी पेशी के लिए दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट पहुंची। पटियाला हाउस कोर्ट ने IRCTC घोटाला मामले में होने वाली सुनवाई 19 जनवरी 2019 तक के लिए आगे बढ़ा दिया है, जबकि लालू प्रसाद को इसी मामले में बेल दिए जाने के मामले में सुबह 11 बजे सुनवाई हुई, जिसमें उन्हें अदालत ने अंतरिम जमानत दे दी है। उनकी सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा एक अलग कमरे में की गई। पिछली सुनवाई में आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद को इस मामले में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पेश होने का निर्देश कोर्ट की ओर से दिया गया था। पटियाला हाउस कोर्ट स्थित विशेष न्यायाधीश अरुण भारद्वाज ने कहा था कि उन्हें बताया गया है कि आरोपी अपने बीमार होने के कारण पूर्व दिशा निर्देश के अनुसार अदालत के समक्ष उपस्थित नहीं हो रहे हैं, इसलिए उन्हें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उपस्थित होने के लिए कहा गया था। वहीं इस मामले में सुनवाई के लिए बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री rabri devi और पूर्व उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav अदालत पहुंचे, जिसके बाद अदालत ने इस मामले में सुनवाई को 19 जनवरी 2019 तक के लिए मुलतवी कर दिया, यानी कि आगे बढ़ा दिया। जाहिर है कि दिल्ली के पटियाला हाउस कोर्ट से IRCTC स्कैम मामले में lalu prasad yadav को भले ही राहत मिली है, लेकिन उनको रहना होगा अभी जेल में ही, क्योंकि यहां पर जानना होगा कि lalu prasad yadav चारा घोटाला से जुड़े एक मामले में सजा याफ्ता हैं। वो रांची के रिम्स अस्पताल में अपना इलाज करवा रहे हैं। वहीं से उनकी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आज दिल्ली के पटियाला हाउस कोर्ट में पेशी हुई है और दिल्ली के पटियाला हाउस कोर्ट ने lalu prasad yadav को राहत देते हुए उनको अंतरिम जमानत दे दी। हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए। इसके साथ ही साथ हर छोटी बड़ी खबर की नोटिफिकेशंस के लिए हमारे फेसबुक पेज को भी जरूर लाइक करें।